राघोबा के साथ इस युद्ध में रक्मा भी देगी देवी अहिल्या का साथ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Hungry spirits में। Hungry spirits देख रहे सारे दर्शकों का मैं अंजू शर्मा दिल से स्वागत करती हूं। आज तक जितना भी हमने इस धारावाहिक को देखा है, देवी अहिल्या के सफर को देखा है, उसमें उनकी सबसे बड़ी कंपटीटर रही है रखमाबाई, जिसने हमेशा तुकू जी के लिए यही सोचा कि ये डिजर्व करते हैं मेरे पति इस गद्दी पे बैठना, मगर ये सब जो बैठ रहे हैं ये नहीं डिजर्व करते हैं। उसको हमेशा यही लगा कि तुकू जी ahilyabai के चमचे बन के रह गए हैं, उसकी खुशामदीद ही करते रहते हैं। तो ये सब थॉट्स के साथ उसने बार बार देवी अहिल्या के रास्ते में रोड़े अटकाने की कोशिश की। मगर दोस्तों अब वक्त ऐसा है कि रखमाबाई का मन बदलेगा और वो देवी अहिल्या के साथ खड़ी होगी। चलिए चर्चा करते हैं। पहले वही निवेदन, जिन्होंने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है कृपया कर लीजिए, साथ में दोस्तों बेल आइकॉन दबाइएगा ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। जैसा कि हम देख रहे हैं कि मालवा के हालात अच्छे नहीं हैं। मालेराव है या नहीं है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। धारावाहिक एंड होने तक मालेराव का अंत होगा, मरेगा या जो भी होगा, मगर ऑडियंस के लिए तो मालेराव मरे के बराबर ही है, क्योंकि वो कुछ कर ही नहीं रहा है मालवा के लिए। तो यहां पे दोस्तों इस स्थिति में जब कोई भी नहीं है, एक ऐसी शख्सियत सामने आती है जिसको देवी अहिल्या खुद बुलाती है और यशवंत उनको लेके आता है, वो है शारजा का पति दुष्यंत। और जब शारजा की बेटी से देवी अहिल्या मिलती है तो उसका हौसला बढ़ता है। तो ये देख के अच्छा लगा। और वो बेटी साधारण बेटी नहीं है, वो मालवा की बेटी है और मालवा की बेटी ने अपने जैसी कई बेटियों को तैयार कर लिया है युद्ध के लिए। देवी अहिल्या जब ये देखती है उसका मन इमोशनल भी होता है और साहस से भी भरता है, इसीलिए उसकी ताकत डबल हो जाती है। मगर ये ताकत और ज्यादा बढ़ेगी जब रखमाबाई तलवार उठा के देवी अहिल्या के साथ खड़ी होगी। इतिहास में तो यही था दोस्तों कि रखमाबाई ने इस लड़ाई में देवी अहिल्या का साथ दिया था और कहा भी था कि विचार मेरे अभी भी तुमसे नहीं मिलते हैं, मगर ये लड़ाई हम मिलके लड़ेंगे, क्योंकि ये लड़ाई मालवा को बचाने के लिए है। देवी अहिल्या बहुत खुश हुई थी क्योंकि यही जज्बा वो चाहती थी, क्योंकि विचारों में अंतर होना बहुत ही स्वाभाविक है, मगर भावना में अंतर नहीं होना चाहिए जो देशभक्ति है। इसीलिए जब ये बात हुई थी तो देवी अहिल्या को बहुत अच्छा लगा था। तो जब ऐसी औरत एक के बाद एक जुड़ती जाएंगी जो इस साहस के साथ आती है कि हमें मालवा को बचाना है, तो देवी अहिल्या का हौसला कहां पहुंचेगा आप समझ सकते हैं।
इसीलिए देवी अहिल्या जिन्होंने अपनी स्त्री सेना को इतने जोश में देखा तो वो भी जोश में आई और उसी जोश में उन्होंने खुद वो प्रस्ताव लिया और सीधी उसके साथ सामने चलेगी राघोबा दादा के, जो हमने देखा। और वो प्रस्ताव क्या है मैंने पहले भी आपसे शेयर किया है कि एक स्त्री से हारना या जीतना दोनों ही तरफ से आप ही की हार है। इतिहास में आपका नाम किस शब्दों में लिखा जाएगा कि स्त्री से लड़ने चले गए, घर पे कोई नहीं था, वाड़े में कोई नहीं था, मालवा में कोई राजा नहीं था, जो था वो जख्मी था और आपने एक स्त्री सेना के साथ लड़ाई की। जीते तो भी आपकी हार, हारे तो है ही। तो जब ये प्रस्ताव लेके, ये चिट्ठी लेके खुद देवी अहिल्या पहुंचेगी तो राघोबा की तो हवाइयां उड़ेंगी ही दोस्तों। और यहीं से वो अपनी लाखों की सेना के साथ हारे हुए वापस जाएंगे। कितना बोला था गुरु जी ने, स्त्री सेना आठ सौ हजार की, और इधर क्या गिनवा रहे थे वो लाखों की सेना, दो हजार हाथी, पांच हजार घोड़े और कितनी सेना जो पैदल है। तो ये सारी सेना देवी अहिल्या के सामने घुटने टेकेगी जब देवी अहिल्या सूझबूझ और ताकत के साथ राघोबा पे हमला करेगी और इस लड़ाई में रकमा साथ देगी तो मजा ही आएगा। अगर ऐसा दिखाते हैं तो तो इतिहास तो यही कहता है, मगर देखते हैं ये क्या दिखाते हैं। तो कैसा लगा आपको ये जान के जरूर comment करके बताइएगा। देखते रहिए channel Hungry Spirits. Thank you so much.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.